So friends let's get started. Activity four क्रियाकलाप चार। Take a deep breath and hold it for a little while. एक लंबी सांस लीजिए और उसको थोड़ी देर रोक करके रखिए। Feel your chest bones and the backbone by gently pressing the middle of the chest and back at the same. आप अपनी पीठ के और पीठ अपने चेस्ट की हड्डी और पीठ की हड्डी को दबा करके अपनी उंगली से उसको अनुभव कीजिए। Count as many ribs bone of the chest as possible. और आप देखिए कि आप कितनी हड्डियों को गिन सकते हैं अपनी चेस्ट बोन की हड्डियों को। Observe figure 8.9 carefully and compare with what you feel of the chest bone. आपने कितनी हड्डियां गिनी उसके हिसाब से आप फिगर 8.9 में ये चेस्ट बोन है, रिब केज है, इसको आप इसके अकॉर्डिंग आप केयरफुली कंपेयर करिए कि आपने कितनी गिनी और इसमें कितनी है। We see that the ribs are curiously bent. हम ये देखते हैं कि जो रिब के रिब्स होती हैं, जो हमारी रिब के जो होती हैं वो थोड़ी सी संभवतः मुड़ी हुई होती हैं पसलियाँ। They join the chest bone and the backbone together to form a box. वो हमारे चेस्ट बोन को और हमारे बैकबोन को दोनों को एक साथ जोड़ करके रखती हैं, जैसे कि एक बॉक्स हो उस तरह से जोड़ के रखती हैं। This is called a rib the rib cage. इसको रिब केज कहते हैं। ये देखिए ऊपर ये स्ट्रक्चर है, ये तो पूरी तरह से इधर से बेंड है और ये एक बॉक्स के तरह का स्ट्रक्चर लग रहा है। Some important internal parts of our body lie protected inside the cage. हमारे शरीर के कुछ महत्वपूर्ण अंग जो हैं इसमें सुरक्षित रहते हैं। Ask a friend to touch his toe without bending his knees. अपने एक दोस्त से बोलिए कि वो अपने अंगूठे के अंगूठे को, पैर के अंगूठे को छुए अपनी नीज को बिना झुकाए हुए, अपने घुटने को बिना मोड़े हुए। But your fingers at the put your fingers at the centre of his back. और आप अपने फिंगर को उसके बैक के सेंटर पर रखिए। Can you feel some long and hard structure? क्या आपको कुछ कोई बड़ी और एक कठोर कुछ संरचना महसूस हो रही है? Starting from the neck move your hand fingers downwards on the back of your friend. ऊपर नेक से, गर्दन से शुरू करके आप अपने हाथ को नीचे लेकर आइए डाउनवर्ड्स में अपने फ्रेंड के बैक पर। What you feel his is his backbone. आपने जो महसूस किया यह उसका बैकबोन है। It is made of many small bones. यह जो बैकबोन है इसको हिंदी में मेरुदंड भी कहते हैं। ये कई सारी हड्डियों से मिलकर के बना होता है। फिगर 8.10, ये रहा फिगर 8.10 द बैकबोन. ये हमारा बैकबोन है। ये कई सारी छोटी छोटी हड्डियों से, ये देखिए फिगर में आपको साफ पता चल रहा है, मिलकर के बना होता है।
If his backbone were made up of only one long bone, will you your friend be able to bend? अगर आपके फ्रेंड की हड्डी सिर्फ एक जो रीढ़ की हड्डी जो बैकबोन है वो सिर्फ एक हड्डी की होती तो क्या वो झुक पाता? तो बिल्कुल नहीं, वो नहीं झुक पाता। क्यों? क्योंकि अगर एक खड़ी हड्डी होती तो वो इतना बेंड होने ही नहीं देती, वो टूट जाती। लेकिन हमारा जो बैकबोन है वो कई सारी छोटी छोटी हड्डियों से ज्वाइंट होकर के बना है, तो जब ज्वाइंट होते हैं तो वो हमें बेंड होने में, मूव करने में हेल्प करते हैं वो ज्वाइंट्स। मैंने ऊपर भी, ऊपर के पार्ट्स में आपको मैंने पढ़ाया है ये चीज़। आगे बढ़ते हैं। Make your friend stand with his hands pressed to a wall. अपने मित्र को कहिए, अपने दोस्त को कहिए कि वो अपने हाथ को दीवार के को धक्का देने के पोजीशन में खड़ा हो जाए। Ask him to and try to push the wall, और उसको बोलिए कि वो धक्का देने की कोशिश करे वॉल को, दीवार को। Do you see two bones standing where his shoulders are? जरूर आप जब वो धक्का देगा तो आप उसके शोल्डर के पास दो खड़े हो बोन्स को दिखाई देंगे आपको। They are called shoulder bones. इनको हम शोल्डर बोन्स कहते हैं। फिगर 8.11, ये रहा, ये रहा उनका शोल्डर और यही उभरेंगे यही बोन जब वो वॉल को प्रेस करेगा तो। ऑब्जर्व फिगर 8.24, 8.12 केयरफुली। ये रहा 8.12 फिगर पेल्विक बोन्स, इसको आप ऑब्जर्व करिए, ध्यान से देखिए। This structure is made of pelvic bones. यह स्ट्रक्चर जो है वो पेल्विक बोन से मिलकर के बना होता है। They enclose the portion of your body below the stomach. ये हमारे स्टमक के नीचे हिस्से में पाया जाता है। This is the part you sit on. और ये, ये कूल्हे का वाला हिस्सा होता है हमारा जिसके सहारे हम बैठते हैं। The skull is made of many bones join together. जो हमारा स्कल होता है यानी कि हमारी जो खोपड़ी होती है वो कई सारी हड्डियों से एक दूसरे को हड्डियों से के जुड़ने से बनी होती है। 8.13 ये रहा फिगर 8.13 the skull, ये है हमारी खोपड़ी, हमारा sir. It encloses and protects a very important part of the body, the brain. ये हमारे शरीर के सबसे महत्वपूर्ण अंग मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करता है। ये हमारे दिमाग को, मस्तिष्क को। We discuss the many bones and the joints of our skeleton. हमने अपने कंकाल की में बहुत सी हड्डियों और उनके जॉइंट्स के बारे में चर्चा किया है। There are There are some additional parts of the skeleton that are not as hard as the bones and which cannot be bent. हमारे शरीर में जो कंकाल है उसके अतिरिक्त भी हम हमारे शरीर में बहुत से अंग हैं जो कि हड्डियों के जितने कठोर नहीं होते हैं, हड्डियों के जितने कड़े नहीं होते हैं। They are called cartilage. इनको कार्टिलेज कहते हैं, हिंदी में इसको उपास्थि कहते हैं।
Feel your ear, आप अपने कान को महसूस कीजिए। Do you find any hard bony parts that can be bent? क्या आप अपने कान को जब छू रहे हैं तो आप उसमें कुछ कठोर, कुछ हड्डी जैसा कुछ महसूस, कोई भाग का महसूस कर पा रहे हैं? फिगर 8.14, ये रहा figure 8.14। Upper part of ear has cartilage. जो हमारा पार्ट कान का ऊपरी हिस्सा होता है ये वाला, इसमें कार्टिलेज होता है। There do not seems to be any bones here, isn't it? यहाँ पर आप जब टच करेंगे, फील करेंगे तो आपको कोई भी हड्डी नहीं महसूस होगी। ये सही है ना? आप टच करके खुद देखो अभी। Do you notice anything different between the ear lobe and the portions above it? क्या आप जब आप अपना ऊपरी हिस्सा जब आप कान का टच करोगे और फिर अपना निचला हिस्सा कान का टच करोगे तो इन दोनों के बीच में आपको कोई डिफरेंस नजर आ रहा है? As you press them between your fingers, जब आप उनको अपने दोनों हाथ से उंगली से दबाएँगे तब, तो जी हाँ बिल्कुल आपको फर्क पता चलेगा। जो ऊपर का हिस्सा जिसमें कार्टिलेज होता है वो थोड़ा सा हल्का सा कड़ा होता है, मतलब कि बेंड हो सकता है, हिल कड़ा भी होता है, लेकिन उसमें हड्डी नहीं होती है। और जो नीचे का ईयर लोब होता है, ये वाला हिस्सा जो हमारा होता है, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। ये डिफरेंस है। You do feel something in the upper parts of the ear that is not as soft as the earlobe, but not as hard as a bone, isn't it? आपने जो ऊपर का अपने कान का हिस्सा महसूस किया वो इतना सॉफ्ट नहीं है जितना कि ईयर लोब हमारे कान का निचला हिस्सा है, लेकिन इतना कड़ा भी नहीं है जैसे कि हड्डी होती है। बिल्कुल सही बोला ना मैंने। This is cartilage, इसको कार्टिलेज कहते हैं या कार्टिलेज होता है। Cartilage is also found, found in the joints of the body. Cartilage हमारे बॉडी के जॉइंट्स में भी पाया जाता है। We have seen that our skeleton is made up of many bones, joints and cartilage. हमने ये देखा है कि जो हमारा बॉडी है, कंकाल है, वो अ-, अनेक हड्डियों से और उनके जॉइंट से या फिर उपास्थियों से मिलकर के बना होता है। You could see, bend and move many of them. आप उसमें से कितनों को देख सकते हैं, कुन, किसी कुछ को झुका, झुक सकते हैं, मतलब मोड़ सकते हैं और, अ, कुछ को हिला डुला सकते हैं। Draw a neat figure of the skeleton in your notebook. आप अपने नोटबुक में नीट एंड क्लीन फिगर बनाइए स्केलेटन का। We have learn about the bones in our body and about joints that help us move in different ways. हमने अपने शरीर की उन हड्डियों तथा उनकी जॉइंट, उनके जॉइंट्स के बारे में, अ, संधि के बारे में विषय में बहुत ज़्यादा अच्छी से जानकारी प्राप्त कर ली। What makes the bones move the way they do? Let us find out. क्या है जो उनको मूव करने में हेल्प करता है, हमारी हड्डियों को गति करने में, मूव करने के योग्य बनाता है? आइए चलिए पता लगाते हैं। Make a fist with one hand, bend your arm at the elbow and touch your shoulder with the thumb.
अब एक, आप अपने एक हाथ की मुट्ठी बनाइए, मुट्ठी के को के अंगूठे से अपने बा, बा, अपने आर्म्स को उठा करके अपने थंब से शोल्डर की, शोल्डर को छूने की कोशिश करिए। Do you see any changes in your upper arm? जब आप ऐसे मोड़ोगे तो आप अपने अपर आर्म के हिस्से में कोई चेंजेस, कोई परिवर्तन देखोगे, नजर आएगा आपको। फिगर 8.16, ये रहा फिगर 8.16, ये है आपकी आर्म और ये इस तरह से एल्बो के थ्रू, एल्बो से आपको बेंड करना है और यहाँ पे ये मुट्ठी बंधा है इस तरह से और यहाँ से आपको इस कंधे को अपने छूना है थंब से। Touch it with the other hand. और जो आपको परिवर्तन महसूस हो रहा है, ये रहा परिवर्तन, ये आपकी यहाँ की जो ये है मसल्स है, ये फूल गई है। इस परिवर्तन को आप दूसरे हाथ से अपने छू करके देखिए। Do you feel a swollen region inside your upper arm? क्या आपको अपने अपर आर्म में कुछ सूजा हुआ सा दिख रहा है, कोई रीजन है थोड़ा सा? This is a muscles, यह मसल्स है, यह जो है वो मसल्स है। The muscles bulged due to contraction, जो मसल्स है वो जो फूला है वो कॉन्ट्रैक्शन के वजह से हुआ है, संकुच, संकुचित होने की वजह से हुआ है। मसल्स को हिंदी में पेशी भी कहते हैं और कॉन्ट्रैक्शन को संकुचित। Now bring your arm back to its normal position, what happened to the muscles? अब अपने आर्म को फिर से नॉर्मल पोजीशन पे लाइए और अब क्या होता है मसल्स में, तो वो नॉर्मल फिर से वैसे ही हो जाता है जैसे पहले था। Is it still contracted? क्या वो अभी भी संकुचित है? तो नहीं, वो फिर से वापस अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। You can observe similar contraction of muscles in your leg when you walk और रन। और ऐसा ही बिल्कुल सेम टू सेम कॉन्ट्रैक्शन जो है वो आपके लेग में भी होता है जब आप दौड़ते हो या चलते हो। When contracted, the muscle becomes shorter, stiffer and thicker. It pulls the bone. जब संकुचन की अवस्था होती है तो जो हमारी पेशी होती है यानी मसल जो होती है वो छोटी हो जाती है, कठोर हो जाती है और मोटी हो जाती है। It pulls the bone, यह पुल हमारी हड्डी को खींचती है। मसल्स वर्क इन पेयर्स, जो हमारी पेशी होती है वो पेयर में काम करती है, जोड़े में काम करती है। When one of them contracts the bone is pulled in that direction. जब एक उसमें से संकुचित होता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो दूसरा जो होता है वो उसको खींचता है उस डायरेक्शन में जाने के लिए। The other muscles of the pair relaxes, और जो दूसरा पेयर होता है वो रिलैक्स करता है। When one of them contracts the bone is pulled in the that direction. जब उसमें से एक संकुचित होता है तो जो हमारा हड्डी है, हमारी जो बोन है वो उसको गति मिलती है, वो मूव करती है उस डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में जाना होता है। The other muscles of the pair relax, और जो दूसरा पेयर होता है मसल्स का वो रिलैक्स करता है। To move the bone in the opposite direction the relaxed muscle contracts to pull the bone towards its original position while the first relax. और जब अपोजिट डायरेक्शन में मूव करना होता है बोन को तो वो तो जो रिलैक्स्ड मसल होता है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, वो संकुचित करता है तो बोन्स को खींचता है अपने तरफ़ और उसके ओरिजिनल पोजीशन में लाने लाने के लिए और जो फ़र्स्ट वाला मसल्स होता है जो काम करता है पहले वो रिलैक्स करता है। A muscle can can only pull it can not push जो मसल्स होती है वो सिर्फ़ खींच सकती है, वो धक्का नहीं दे सकती है। Two muscles have to work work together to move a bone दोनों, दो मसल्स को एक साथ काम करना होता है मूव करने के लिए बोन को मूव करने के लिए। फिगर 8.16 ये रहा। इसमें भी यही एग्जांपल है। यहाँ पे भी मसल्स दो मसल्स हैं जो आ, काम कर रहे हैं बोन को मूव कराने के लिए। ये एक पार्ट और ये एक पार्ट जब ये यहाँ से खींच रहे हैं हम तो ये पार्ट काम कर रहा है और फिर ये मतलब इन दोनों की हेल्प से ही हम हड्डी को अपने मूव करा पा रहे हैं बोन को। Are muscles and bones always required for movement क्या हड्डी को आ, हड्डी को हमेशा हड्डी को और सॉरी पेशी को और हड्डी को हमेशा मूवमेंट करने के लिए ज़रूरत पड़ती है हड्डी और मसल्स की? हमें मूवमेंट करने के लिए हमेशा इनकी मदद ज़रूरत पड़ती है। How do another animals move कैसे और जो भी जानवर होते हैं जो भी मतलब जो भी जंतु होते हैं वो किस किस प्रकार चलते हैं? Do all animals have bones क्या सारे जानवरों के पास हड्डियाँ होती हैं? नहीं, सारे जानवरों के पास हड्डियाँ नहीं होती है। कुछ जानवर जंतु ऐसे भी होते हैं, कुछ जंतु जिनकी हड्डियाँ नहीं होती हैं। What about an earthworm और अ स्नेल ये अर्थवर्म और स्नेल के बारे में आप क्या कहोगे? क्योंकि इनमें तो हड्डी शायद नहीं होती है, नहीं होती हड्डी। अर्थवर्म में नहीं होती हड्डी और स्नेल में भी नहीं होती है। Let us study the manner of movement that is the gait of some animals चलिए हम कुछ जंतुओं की गतियों का अध्ययन करते हैं। इसके आगे मैं आपको एनिमल्स के मूवमेंट के बारे में, वो कैसे मूव करते हैं, कैसे क्या होता है, उनके बारे में आगे के पार्ट में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। अभी इस पार्ट में सिर्फ़ आज इतना ही मैं पढ़ा रही हूँ, इसके आगे मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में एक्सप्लेन करूँगी। प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइए कि आपको मेरे वीडियो।